Welcome back to my another blog video and very good morning to all. आज इतना अच्छी धूप निकली है ना, सुबह सुबह खिली खिली, बस मन खुश हो गया इस धूप को देख के। अभी विंटर्स में ना तो धूप निकलेगी तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो मेरी मॉर्निंग की शुरुआत इस डिटॉक्स ड्रिंक से हुई, जो अभी मेरे लास्ट वाले ब्लॉग में आपने देखा होगा। ये ड्रिंक बहुत ही हेल्दी होती है और डाइजेशन वगैरह इम्प्रूव करती है और एक डिटॉक्स ड्रिंक हमें वीक में तो एक बार लेना ही चाहिए। तो आज मैं पूरे दिन ये डिटॉक्स ड्रिंक ही पीने वाली हूँ। और अभी ना थोड़ा सा क्या होता है, कभी कभी थोड़ा सा टेस्ट भी अजीब लगे ना तो उसमें क्या है ना, पानी नॉर्मल वाला पानी मिला के पी लीजिए। लेकिन आप पूरे दिन मैं यही पीने वाली हूँ, बहुत सही और अच्छा लगता है, बहुत लाइट फील होता है।
अभी मैं बिल्कुल
बिल्कुल नहा धो ली, कॉज अभी बच्चे सो रहे हैं, हस्बैंड भी सो रहे थे, तो मैंने सोचा नहा लेती हूँ, धूप भी अच्छी निकली है। और मुझे लगता है ना पूजा वगैरह का जो टाइम है ना उसी में करना चाहिए। मेरे को थोड़ा सा लेट हो जाता है ना तो मेरा मन नहीं लगता है। तो अभी बस हाँ बच्चे वगैरह उठ गए थे, हस्बैंड भी उठ गए थे, तो हम लोग यहाँ बैठ के हल्की हल्की धूप में नाश्ता कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा होता है ना, रूम में ही हल धूप आ रही हो ना तो बेस्ट लगता है। ये चीज़ अपार्टमेंट्स की बहुत अच्छी चीज़ है कि स्लाइडर खोल के बैठ जाओ, आराम से डायरेक्टली धूप आती ही है। तो अभी बस हम लोग नाश्ता कर रहे हैं। नाश्ते में ज़्यादा कुछ नहीं, बस पोहा और आज चाय है। और अभी ना रात में विंटर जैसा आ गया है ना, तो अभी हमें लग रहा था अभी नहीं है इतनी वूलन बेडशीट की ज़रूरत, लेकिन लिटरली कल लग रहा था कि नहीं बेडशीट भी ना बिल्कुल ठंडी ठंडी सी लग रही थी, कॉटन वाली। बच्चे रात में बोले मम्मा वूलन बेडशीट बिछा दो, तो मेरे को बस मैंने आज ये बेडशीट निकाली और अभी ये बेडशीट बिछाया है। और बेडशीट बिछाने के बाद एक सुकून सा आ जाता है ना, मतलब मेरे साथ तो है, मेरी मनपसंद की बेडशीट हो जिससे लाइट कलर्स हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो ये बेडशीट बस मैंने लगाया और अब थोड़ा सा ना सॉफ्ट सॉफ्ट वाला फील हो रहा था कि ठीक है। और चलिए तो अभी ना मैं करती हूँ लंच, और लंच में आज बनाया था मटन। और मैंने इसकी रेसिपी शेयर नहीं करी, बहुत नॉर्मल तरीके से बनाया था, सूपी वाला मटन जो होता है ना उस तरीके से बनाया था। और ऊपर से मैंने गार्निश करा धनिया। इस तरह का मटन ना, मतलब सूपी मटन जो होता है थोड़ा सा तीखा, आ, मतलब गले को थोड़ा सा आराम देता है। मुझे थ्रोट वगैरह में थोड़ा सा इन्फेक्शन वगैरह भी अभी हो रखा है ना, तो मुझे बड़ा आराम लगता है, तो इसीलिए मैंने इस तरीके का बनाया था। और अभी करते हैं हम लंच, कॉज अभी एक बज गया है। इस बीच में मैंने बच्चों को काफ़ी कुछ पढ़ाया, तो मैं उसको तो नहीं कवर किया है मैंने। और बस अभी मैं लंच करती हूँ और इसके बाद अभी मैं हो रही हूँ रेडी, कॉज अभी भैया का कॉल आया है आ, मेरे कज़िन का कि उनके बेटे की शादी तय हो गई है, तो वो घर आ रहे हैं। और कॉज यहीं पे शादी तय हुई है, लड़की वाले यहीं के हैं, तो वो आ रहे हैं। तो मैंने सोचा चलो मैं भी रेडी वगैरह हो जाती हूँ, कॉज अभी शाम का चाय का टाइम तो हो ही रहा था, तो अभी उनके आने के भी प्रिपरेशन करनी है। तो चलिए अभी ना मैं आपको बताऊँ मैं क्या बनने वाली हूँ, मैं सास बनने वाली हूँ। Can you imagine? Yes, पता है अभी हम लोगों की ना इतनी जनरेशन्स का वो हो रहा है कि मीन्स <laughs> मतलब मैं लिटरली सास बनने वाली हूँ। अभी आप थोड़े दिन के बाद मेरा एक ब्लॉग देखोगे जिसमें मैं आपको अपनी बहू दिखाऊंगी। <laughs> लिटरली यस।
काफ़ी अच्छा है और ऐसा ही है मतलब मम्मी वगैरह जो है, मेरी मम्मी वगैरह, वो भी काफ़ी यंग यंग एज में दादी वगैरह बन गई है। यही होता है ना, पहले की जनरेशन में शादी वगैरह बहुत जल्दी कर दी जाती थी तो उस टाइम के बच्चे अब इतनी जल्दी बड़े हो गए हैं कि बस अभी उनकी भी शादी होने वाली है। तो चलिए अभी भैया आ गए हैं ना तो अभी मैं उनको बस पानी वगैरह सर्व कर रही हूँ, मिठाई वगैरह सर्व कर रही हूँ और घर पे जब भाई वगैरह कुछ आते हैं ना तो उनकी खुशी अलग होती है तो यस तो अभी मिठाई से उनका मुंह मीठा कराते हैं और ये बहुत खुशी की चीज़ है ना कि मतलब मीन्स आपकी भतीजे की शादी हो रही है और लिटरली सेम यही इसी शहर से हो रही है ना तो मेरे को बहुत कन्वीनियंट हो जाएगा। ये चीज़ मेरे लिए बहुत अच्छी है। और भैया बहुत टाइम के बाद आए हैं, बहुत टाइम के बाद के जब से मैं आगरा आई हूँ ना तब से भैया का तो मतलब आ ही नहीं पाता है कॉज यहाँ पे आसपास कोई नहीं है, सब लोग बरेली के साइड के हैं, तो यहाँ थोड़ा सा इधर आना मुश्किल होता है। लेकिन अब ये फिक्स हो गई शादी तो भैया का आना जाएगा। बट पता है क्या होता है ना कि हमें जब जाना होता है ना कहीं पे मीन्स तो ऑलमोस्ट 200 किलोमीटर से नीचे तो कोई है ही नहीं। जैसे कि आसपास बोल देना कि कोई रहता है रिलेटिव तो कोई रिलेटिव नहीं है, अदरवाइज तो मुझे आगरा बहुत पसंद है। अगर कोई भी रिलेटिव मेरा आसपास रह रहा होता है ना तो मैं तुरंत से सेटल हो जाती, कॉज अभी ना बच्चे थोड़ा सा ग्रोइंग मतलब इस एज में है ना तो उनको बार बार इधर से उधर शिफ्ट करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है। कॉज मुझे लग रहा है मेंटली बच्चों पे काफ़ी असर पड़ता है, उनके फ्रेंड्स रह जाते हैं, उनकी चीज़ें बदल जाती हैं। तो मैं थोड़ा सा कभी कभी सोचती हूँ कि मुझे फाइनली एक जगह सेटल हो जाना चाहिए, बट हस्बैंड का जॉब हर तीन साल में चेंज होता ही है। कॉज तीन साल से ज़्यादा तो हम कहीं किसी शहर में रह ही नहीं सकते हैं। और इवन जब मेरी शादी हुई थी तो सबसे पहले मैं बनारस गई, बनारस में रहे, then हम लोग बरेली रहे और इसके बाद अभी हम आगरा आए हैं। तो ऐसे ही चलता रहता है। मैं कभी भी, हाँ बरेली में रही हूँ, बरेली लेकिन बहुत कम टाइम रही थी, दो साल अराउंड रही थी, फिर उसके बाद इधर आना पड़ गया। यही चीज़ होती है कभी कभी ना, सब लोग बोलते हैं कि ट्रांसफरेबल जॉब अच्छा होता है, बट मैं बोलूँ ना सबके प्रॉज एंड कॉन्स होते हैं, कॉज हर चीज़ का एक बेनिफिट है और एक चीज़ का डीमेरिट भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। कॉज बहुत सारी चीज़ें हैं, आप चेंज हो जाते हो, आपके फ्रेंड्स छूट जाते हैं, और दूसरा ये भी है कि आपको नई नई जगह घूमने के लिए मिलती है, यही होता है। तो चलिए अभी ना भैया वगैरह जा चुके हैं, खाना वगैरह मैंने खिला दिया था, उसको मैंने शूट नहीं किया कॉज मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गई थी बीच में। तो बस खाना वाना प्रॉपरली बना के सब खिला दिया, सारी क्रॉकरी भी मैंने अभी लगा दी अपनी जगह पे, कॉज मॉर्निंग में उठ के ना बहुत हेडेक हो जाता है, बच्चों का स्कूल भी है तो सुबह को ना सब बिल्कुल नीट एंड क्लीन ही मुझे अच्छा लगता है। और मुझे ना रात में थकना ज़्यादा पसंद है बजाय मॉर्निंग के, तो मैं काफ़ी सारी चीज़ें ना रात में ही कंप्लीट करके सोती हूँ, जिससे कि मुझे सुबह मॉर्निंग में ज़्यादा कुछ ना करना पड़े। कि मैं बस ये टेबल भी अपनी जगह पे लगा देती हूँ, कॉज मैं इसको बीच में ना सेंटर में रखती हूँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा भरा भरा सा घर लगता है तो थोड़ा सा साइड में ही रखती हूँ मैं इसको, जब नीड होती है तो उसको बीच में लगा लेती हूँ। तो अभी मैंने सारी चीज़ें अपनी अपनी जगह पे रख दी और मेरे को थोड़ी सी क्रेविंग हो गई है सारा काम करते करते, पता है साढ़े ग्यारह बज के बच्चे सो भी चुके हैं। तो मैंने सोचा अभी थोड़ा सा राइस बचा हुआ था तो मैंने सोचा क्यों ना इसको हक्का फ्राइड राइस टाइप का कुछ बना दिया जाए। तो ये मेरी जो होती है ना छोटी छोटी सी भूख जब होती है तो मैं इस तरह की चीज़ें कर लेती हूँ। और अभी ना हस्बैंड भी आज काफ़ी थक गए थे कॉज भैया भी आज काफ़ी लेट गए हैं, साढ़े दस बजे निकले हैं वो वो भी डायरेक्ट बरेली निकले हैं। मैंने बोला उनको रुक जाइए बट वो नहीं रुके। तो बस अभी उनके जाने के बाद ये सारे काम किए हैं। अब मैं बनाती हूँ हक्का नूडल्स। तो अभी Hakka noodles sorry Hakka fried rice. तो अभी मैंने इसमें कढ़ाई ली, कढ़ाई में तेल डाला, जीरा डाला और ये अनियन डाल दिया। मेरे को बहुत पसंद है, मैं जीरा हर चीज़ में डाल देती हूँ, चाहे वो चाइनीज़ हो या फिर थाई हो, कुछ भी हो। तो मैं इसमें ये सब डाल दिया। उसके बाद राइस डालूँगी अच्छे से और इसको अच्छे से बिल्कुल भून लेंगे। दो चार मिनट तो अच्छे से फ्राई करना है, बट ये बहुत टेस्टी बनते हैं, बिल्कुल स्पाइसी स्पाइसी वाले बनते हैं। उसके ऊपर से नमक डाल देंगे, थोड़ा तेज़ नमक डालती हूँ मैं। और इसके बाद में ये हक्का नूडल्स मसाला जो आता है ना, ये मैंने बहुत अच्छे से डाल दिया। और इसका ही फ्लेवर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं ज़्यादातर क्या होता है ना, हक्का नूडल्स में मसाला इसमें ही डाल देती हूँ, फ्राइड राइस में भी डाल दूँगी, बिकॉज़ मज़ा भी देता है, अच्छा भी लगता है। उसके बाद मैंने चिली सॉस जो है वो डाल दिया है मैंने, और ये काफ़ी ज़्यादा तीखी है तो मैंने थोड़ा सा डाला है। और क्योंकि हक्का नूडल्स मसाला भी ना थोड़ा सा स्पाइसी होता है। तो बस अब ये हो गया है मेरा बिल्कुल तैयार तीखा तीखा राइस। तो ऊपर से गार्निश कर देते हैं हरा धनिया, और बस ये चीज़ें ना बड़ी अच्छी लगती है। अभी रात में हस्बैंड आके पूछ भी रहे थे कि क्या बना रही हो रात में, क्या ही बनाना है। मैंने कहा मेरे को थोड़ी सी क्रेविंग हो रही थी कुछ खाने की, तो राइस रखा था मैंने वही खा लिया। आ, बस तो अभी ये खा के ये बन गया, बिल्कुल रेडी हो गया तैयार। और अभी इसको परोसते हैं और बस मज़ा ही आने वाला है, बिकॉज़ ये मुझे बहुत पसंद है। आ, बस राइस रखे हुए होने चाहिए ना, तो मैं बहुत तरीके के राइस बना लेती हूँ। एग राइस भी बनाती हूँ, नूडल्स राइस भी बना लेती हूँ, मैगी राइस भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। मैं कभी धीरे धीरे ना आप लोगों के संग सारी रेसिपी शेयर करूँगी। तो बस अभी मैं रात के पौने बारह बजे ये हक्का फ्राइड राइस के मज़े ले रही हूँ। तो गाइस आज का ब्लॉग बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, और ख्याल रखिएगा अपना। Thank you for everyone जो लोग मुझे सपोर्ट करते हैं, मुझे प्यार दे रहे हैं, उन सब के लिए तहे दिल से थैंक यू. प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye.